दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा पांच सबसे सस्ते pet birds और उनकी प्राइस। नंबर वन पर जो बर्ड आता है इसको बोलते हैं कोयल या बटेर। कॉमन बटेर आप लोग ले सकते हैं, ये आपको पाँच रुपये से पंद्रह रुपये तक पेट शॉप पे अवेलेबल हो जाएगा। काफ़ी छोटा बर्ड होता है, केयर भी काफ़ी इजी होती है। नंबर टू पर जो बर्ड आ रहा है इसको कई लोग पालना पसंद नहीं करते, पर अगर आपके पास मिट्टी वाली जगह अवेलेबल है तो आप लोग इसको पाल सकते हैं। ये भी काफ़ी सस्ता आता है, आप लोग दस रुपये से लेके पंद्रह रुपये तक में इसको बाई कर सकते हैं। और इसको आप सभी लोग जानते हो कि ये है मुर्गी का बच्चा। नंबर थ्री पर जो बर्ड आने वाला है वो आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आने वाला है, क्योंकि इसके अंदर काफ़ी सारे कलर्स, काफ़ी सारी वैरायटी अवेलेबल होती हैं। इसकी भी काफ़ी कम प्राइस होती है, ये बहुत कम से कम प्राइस के भी आते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा लाखों के भी आते हैं। इसकी प्राइस शुरू होती है सौ रुपये से और ये हज़ारों लाखों तक में ये बेचे आते हैं। आप लोग अपने लेवल के हिसाब से ख़रीद सकते हैं। इस चीज़ का नाम है कबूतर। आप लोग कबूतर ज़रूर पालें अगर आपका बजट कम है तो। नंबर फोर पर जो बर्ड आ रही है इसको नहाना काफ़ी ज़्यादा पसंद होता है और ये सर्दियों में और बरसात के मौसम में इनकी डेथ हो जाती है या तो ये बीमार पड़ जाते हैं। इसको बोलते हैं फिंच। आप लोग कॉमन जेबरा फिंच ले सकते हैं, ये भी काफ़ी सस्ती आती हैं। इनकी प्राइस होती है अगर आप होलसेल में ख़रीदेंगे तो एक सौ बीस रुपये जोड़े से स्टार्ट होती है। अगर आप पेट शॉप से ख़रीदेंगे एक दो जोड़े तो आपको तीन सौ रुपये में वो सेल करेंगे। जो हमारी लास्ट बर्ड अब आ रही है वो हमारी लिस्ट की सबसे ज़्यादा महंगी बर्ड है और इसके अंदर काफ़ी सारे कलर्स होते हैं। अगर आप लोग मेहनत करें इसके ऊपर तो आप इसको बोलना भी सिखा सकते हैं। और इसका नाम है बडजीस, इसको बडजी तोता बोलते हैं और अधिकतर पेट शॉप के अंदर ये बीमार बेचे जाते हैं। बाकी इनकी प्राइस स्टार्ट होती है दो सौ बीस रुपये अगर होलसेल में लेते हैं आप तो। अगर पेट शॉप से लेते हैं तो आपको पाँच सौ से आठ सौ रुपये तक में जोड़ा ये अवेलेबल होने वाला है। और अगर आप लोग मेरी माने तो मैं आपको जो बेस्ट बर्ड बताऊंगा वो है नंबर थ्री वाला हमारा पिजन। आप लोग कबूतर ज़रूरी पालें, क्योंकि कबूतर आप पालेंगे तो आप उसको आज़ाद रख सकते हैं, ट्रेनिंग दे सकते हैं। कबूतर पालने से जो खुशी आपको मिलने वाली है वो कोई परिंदा पालने से नहीं मिलेगी, क्योंकि कबूतर को आप लोग छत पे खुला छोड़ेंगे वो जाएगा, उड़ाएगा और वापस भी आ जाएगा। आपको बहुत ज़्यादा केयर नहीं करनी पड़ेगी उसकी। तो अगर आप लोग कोई बर्ड पालना चाहते हैं तो मैं पर्सनली रिकमेंड करूँगा कबूतर पालें। बाकी कोई भी बर्ड एनिमल लेने से पहले मुझसे एक बार सलाह ज़रूर ले लें, मैं आपकी हेल्प ज़रूर करूँगा। वीडियो हम लोग यहीं एंड करते हैं। बाकी आप लोगों के जो भी क्वेश्चन है आप लोग कमेंट कर सकते हैं, आपको टाइम से रिप्लाई दे दिया जाएगा। धन्यवाद।